नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। स्वागत है सभी का Jagu bhaiji defence academy के यूट्यूब चैनल पर। Army ki tyari करने वाले मेरे सभी युवा भाइयों को जय हिंद जय भारत। चलिए दोस्तों आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन बहुत ही शानदार होने वाला है और आज के इस सेशन में हम डिस्कशन करने वाले हैं एक और Indian Army का model Paper, जो कि बिल्कुल आपके ओरिजिनल Paper की तरह ये Paper रहने वाला है। Indian Army का ये model Paper नंबर 16 है। इससे पहले मैं आपको 15 model Paper कंप्लीट करवा चुका हूं। अगर अभी तक नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं। तो चलिए सबसे पहले आपको ये मैं आपका model Paper दिखाना चाहूंगा कि पूरे 50 question हम डिस्कशन करने वाले हैं, सेम उसी पैटर्न पर जिस पैटर्न पर 2021 में Army के Paper देखने को मिल रहे हैं। तो सेक्शन ए के अंदर 15 question सामान्य ज्ञान के रहने वाले हैं, सेक्शन बी के अंदर 15 question हम सामान्य विज्ञान के डिस्कशन करने वाले हैं, सेक्शन सी के अंदर 15 question डिस्कशन करेंगे मैथ्स के, और सेक्शन डी के अंदर 5 question इंक्लूड किए गए हैं रीजनिंग के। Paper सेम उसी पैटर्न पर है जिस पैटर्न पर 2021 के Indian Army के Paper आ रहे हैं। अगर आप भी Indian Army ki tyari कर रहे हैं तो पूरे 50 question का आप टेस्ट लगाएं। 50 में से क्या आप 40 प्लस का स्कोर कर पा रहे हैं क्या? अगर आप 40 प्लस का स्कोर कर पा रहे हैं तो आपकी तैयारी बहुत ही बेहतरीन चल रही है। 2021 में फौजी बनना आपका तय हो चुका है। तो चलिए बिना देरी के आज का ये सेशन स्टार्ट करते हैं। भाई सेशन को सभी के सभी भाई ज्यादा से ज्यादा सेशन को लाइक कर दें और सेशन को भाई शेयर करना है। पूरे 50 question हम डिस्कशन करने वाले हैं। पूरे 60 मिनट का आपको टाइम मिलता है। प्रत्येक question 2 नंबर का होता है, नेगेटिव मार्किंग होती है 1/2। तो चलिए सेक्शन एक का पहला question आपके सामने है। प्रत्येक question का आंसर आपको कमेंट में ठोकना है। question नंबर 1 आपसे पूछा गया है कि हिरोशिमा शहर किस द्वीप पर स्थित है। सेक्शन एक का पहला question, हिरोशिमा शहर किस द्वीप पर स्थित है। इस question का राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी से आंसर कमेंट कर दें। question नंबर 1, हिरोशिमा शहर किस द्वीप पर स्थित है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी होन्शू द्वीप। Next question, question number 2। Question number 2 आपसे पूछा गया कि भारत का सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य कौन सा है। question नंबर 2 आपसे पूछा गया है कि भारत का सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य कौन सा है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी गुजरात राज्य। Next question, question number 3। Question number 3 आपसे पूछा गया है किस शहर किस वर्ष भारत ने ओलंपिक खेलों में भाग लिया। question नंबर 3 रिपीट कर रहा हूं। question नंबर 3 आपसे पूछा गया है कि किस वर्ष भारत ने ओलंपिक खेलों में भाग लिया। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 1900 ईस्वी में। नेक्स्ट question, question number 4 आपके सामने है। question नंबर 4 आपसे पूछा गया है कि मौलिक अधिकारों के निलंबन का आदेश कौन दे सकता है। मौलिक अधिकारों के निलंबन का आदेश कौन दे सकता है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी राष्ट्रपति। नेक्स्ट question आपके सामने है question number 5। question number 5 आपसे पूछा गया है कि महावीर स्वामी को किस नदी के किनारे केवल्य प्राप्त हुआ। महावीर स्वामी को किस नदी के किनारे केवल्य मतलब ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए रिजुपालिका नदी। नेक्स्ट question, question number 6 आपके सामने है। question नंबर 6 आपसे पूछा गया है कि हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है। question नंबर 6 रिपीट कर रहा हूं, हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी नॉर्मन बोरलॉग। नेक्स्ट question आपके सामने है question number seven. Question number seven आपसे पूछा गया है कि प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहां हुआ था? question नंबर सेवन रिपीट कर रहा हूं कि प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहां हुआ था? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए पाटलिपुत्र। दोस्तों अगर 2021 में आपका टारगेट है Army ज्वाइन करना तो ये model Paper कंप्लीट लगाना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पूरे 50 question का ये model Paper है और बिल्कुल ओरिजिनल जैसा ये Paper है। अगर आप इस Paper में 40 प्लस का स्कोर करते हैं तो ही माने कि आपकी तैयारी बेहतरीन चल रही है। तो पूरे 50 question का आप टेस्ट लगाएं, पूरा 50 question में आपको स्कोर देखना है कि आपका स्कोर क्या रहता है। नेक्स्ट question, question नंबर 8 आपके सामने है, क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? question नंबर 8, क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? इस question का राइट आंसर रहेगा option B Mithali Raj. Next question, question number 9 आपके सामने, question नंबर 9 आपसे पूछा गया है कि कैबिनेट मिशन भारत कब आया? कैबिनेट मिशन भारत कब आया? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी 1946 ईस्वी। नेक्स्ट question, question नंबर 10 आपके सामने, question नंबर 10 आपसे पूछा गया है कि अरुणाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? question नंबर 10 आपसे पूछा गया है कि अरुणाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 1987 ईस्वी में। Next question, question number 11, question number 11 आपसे पूछा गया है कि संकोश नदी किन दो राज्यों के बीच सीमा बनाती है? question नंबर 11 रिपीट कर रहा हूं, संकोश नदी किन दो राज्यों के बीच सीमा बनाती है? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी असम और अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों अगर सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो सेशन को भाई ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा संख्या में लाइव लेकर आए, जिससे मेरा भी मोटिवेशन बढ़े और मैं भी आपके लिए शानदार से शानदार model Paper जो कि बिल्कुल आपके ओरिजिनल Paper की तरह Paper होते हैं ज्यादा से ज्यादा लेकर आऊं। नेक्स्ट question, question नंबर 12 आपके सामने है कि पानीपत की लड़ाई में बाबर ने किसकी सेना का सामना किया था? question नंबर 12, पानीपत की लड़ाई में बाबर ने किसकी सेना का सामना किया था? इस question का राइट आंसर रहेगा option C Ibrahim Lodi. Next question, question number 13 आपके सामने, question नंबर 13 आपसे पूछा गया है कि चंद्रशेखर आजाद की शहादत कब हुई थी? इस question का राइट आंसर क्या रहेगा? जल्दी से आंसर कमेंट कर दें। question नंबर 13 आपसे पूछा गया है कि चंद्रशेखर आजाद की शहादत कब हुई थी? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 1931 में। नेक्स्ट question, question नंबर 14 आपके सामने है कि संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया था? संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी 44वें संविधान संशोधन 1978 में। नेक्स्ट question, question नंबर 15 आपके सामने है, सेक्शन ए का लास्ट question आपके सामने है, question नंबर 15, 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस किसके द्वारा मनाया गया?
16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस किसके द्वारा मनाया गया? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी मुस्लिम लीग। तो सेक्शन ए के अंदर 15 question हमने सामान्य ज्ञान के डिस्कशन किया है। अब सेक्शन बी और सेक्शन बी में रहने वाले हैं 15 question सामान्य विज्ञान के, सेम उसी पैटर्न पर जिस पैटर्न पर 2021 में Army के Paper में question पूछे जा रहे हैं। पूरा 50 question का Paper टेस्ट लगाना, उसके बाद कमेंट करके जरूर बताना क्या आपको ओरिजिनल Paper, Army के ओरिजिनल Paper जैसी फीलिंग आई या ना आई, जरूर कमेंट करके बताना भाई। पूरे यूट्यूब पर आप सर्च कर लेना, Army के लिए ऐसा model Paper आपको कहीं भी नहीं मिलने वाला है। ये बिल्कुल ओरिजिनल Paper की तरह Paper सेट किया गया है। कम से कम एक Paper सेट करने में 8 से 12 घंटे का समय लगता है। तो क्या आप एक मिनट का समय निकालकर इस सेशन को शेयर नहीं कर सकते क्या? मेरे सभी भाई मिलकर इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। उम्मीद करता हूं कि कल की क्लास में आज से ज्यादा लाइव मिलेंगे। चलिए question नंबर 16 आपके सामने है। question नंबर 16 आपसे पूछा गया है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? सेक्शन बी का पहला question, question नंबर 16, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? इस question का राइट आंसर रहेगा option A J J Thomson. Next question, question number 17 आपके सामने है। question नंबर 17 आपसे पूछा गया है कि पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं की आवाज अधिक तीक्ष्ण होती है, क्योंकि महिलाओं की आवाज का तारतम्य अधिक होता है। ऑप्शन ए इस question का राइट आंसर रहेगा। पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं की आवाज अधिक तीक्ष्ण होती है क्योंकि महिलाओं की आवाज का जो तारतम्य है वो अधिक होता है। नेक्स्ट question, question नंबर 18 आपसे पूछा गया है कि त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है? question नंबर 18 आपसे पूछा गया है कि त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है? इस question का राइट आंसर रहेगा option B epidermis. Next question, question number 19 आपके सामने है कि आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? question नंबर 19 आपसे पूछा गया है कि आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। इस question का राइट आंसर रहेगा option A retina. Next question, question number 20 आपके सामने है कि पोलोनियम के समस्थानिक की संख्या कितनी है? question नंबर 20 आपसे पूछा गया है कि पोलोनियम के समस्थानिकों की संख्या क्या है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी 27। नेक्स्ट question, question नंबर 21, सुई का पानी के ऊपर तैरने का कारण क्या है? सुई का पानी के ऊपर तैरने का कारण क्या है? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी पृष्ठ तनाव। नेक्स्ट question, question नंबर 22, चाय में लाल रस रोग किसके कारण होता है? question नंबर 22 आपसे पूछा गया है कि चाय में लाल रस रोग किसके कारण होता है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए हरे शैवाल। नेक्स्ट question आपके सामने है question number 23, question number 23 आपसे पूछा गया है कि परम ताप का मान क्या होता है। question नंबर 23 रिपीट कर रहा हूं, परम ताप का मान क्या होता है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पांच डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर 24 आपके सामने, question नंबर 23 आपसे पूछा गया कि परम ताप का मान कितना होता है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह डिग्री सेल्सियस। कितना है भाई? एक पॉइंट पांच आगे। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर 24, मनुष्य की त्वचा सबसे मोटी कहां होती है? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी तलवे के अंदर। नेक्स्ट question आपके सामने question number 25, question number 25 आपसे पूछा गया है किसी द्रव्य का वाष्पीकरण होने से उसका तापमान। question नंबर 25 आपसे पूछा गया है किसी द्रव्य का वाष्पीकरण होने से उसका तापमान में क्या परिवर्तन होगा, घटेगा, बढ़ेगा या अपरिवर्तित रहेगा? जल्दी से इस question का आंसर कमेंट कर दें। question नंबर 25 का राइट आंसर क्या रहेगा? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए घटेगा। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर 26, दाब का मात्रक क्या है? question नंबर 26 आपसे पूछा गया है कि दाब का मात्रक क्या है। इस question का राइट आंसर रहेगा option A pascal. Next question आपके सामने है question नंबर 27, पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है? question नंबर 27 आपसे पूछा गया है कि पौधे में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी संपूर्ण पौधा। नेक्स्ट question आपके सामने है question number 28, question number 28 आपसे पूछा गया है कि जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह कथन किसका है? question नंबर 28 रिपीट कर रहा हूं, जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह कथन किसका है? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए हेक्सले का। दोस्तों अगर सेशन को अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया तो फटाफट भाई सभी के सभी सेशन को लाइक कर दें और क्लास खत्म होने के बाद इस सेशन को शेयर करना है, क्योंकि आपके लिए बिल्कुल ओरिजिनल Paper की तरह model Paper सेट किया जा रहा है। तो क्या आप एक मिनट का समय निकालकर सेशन को शेयर नहीं कर सकते क्या? ये भाई आप सभी की जिम्मेवारी है सेशन को शेयर करना, सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर 29, धान का खीरा रोग किस तत्व की कमी के कारण होता है? question नंबर 29 आपसे पूछा गया है कि धान का खीरा रोग किस तत्व की कमी के कारण होता है। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी जस्ता। नेक्स्ट question सेक्शन बी का लास्ट question आपके सामने है question नंबर 30, अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं। अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं, यह नियम किसका है? इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी किरचॉफ का नियम है। तो सेक्शन बी के अंदर 15 question हमने सामान्य विज्ञान के डिस्कशन किए हैं। अब सेक्शन सी और डी के अंदर 20 question हम डिस्कशन करने वाले हैं। मैथ्स और रीजनिंग के सेशन को छोड़ के ना जाए भाई, सेशन को कोई भी भाई छोड़कर ना जाए। अगर आप चाहते हैं कि 2021 Indian Army ज्वाइन करना चाहते हैं तो सेक्शन सी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। सेक्शन सी के अंदर 15 question मैथ्स के रहते हैं। आप क्या करते हैं, इन 15 question को स्किप कर जाते हैं और 5 question रीजनिंग के जो सेक्शन डी में आते हैं इनको भी आप स्किप कर जाते हैं। लेकिन पूरा जो मेरिट है वो आपका डिपेंड करता है इन 20 question पर। अगर इन 20 question में आप अच्छा स्कोर करते हैं तो ये आपकी मेरिट बन पाती है। तो चलिए सेक्शन सी का पहला question आपके सामने है question नंबर 31, एक कमरे की लंबाई 10 मीटर, चौड़ाई 8 मीटर तथा ऊंचाई 10 मीटर है। यदि चारों दीवारों पर 12 मीटर 12 मीटर प्रति वर्ग मीटर की दर से पेंट करना हो, 12 रुपए प्रति वर्ग मीटर की दर से पेंट करना हो तो कुल व्यय क्या रहेगा? question नंबर 31 बहुत ही शानदार सा question आपके सामने है। एक कमरे की लंबाई कितना देर का है? 10 मीटर देर का है। चौड़ाई कितना देर का है? 8 मीटर देर का है। तथा ऊंचाई कितना देर का है? 10 मीटर देर का है। आपसे क्या पूछा है कि चारों दीवारों के ऊपर 12 रुपए प्रति मीटर की दर से पेंट करना है, तो सबसे पहले चारों दीवारों का क्षेत्रफल निकालते हैं। चारों दीवारों का क्षेत्रफल क्या होता है? दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई, तो 10 और 8 कितने हो गए? 18। गुणा क्या करते हैं? ऊंचाई करते हैं, तो क्षेत्रफल कितना आ जाएगा? गुणा क्या करते हैं? ऊंचाई कितना है? 10 है, तो 18 दूनी 36, 360 मीटर स्क्वायर आपका क्षेत्रफल आ गया। और 360 को किससे गुणा करना है? 12 से गुणा करना है, तो आपका आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन, ऑप्शन रहेगा ऑप्शन बी तियालीस सौ बीस, तियालीस सौ बीस आपका आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने है question number 32। Question number 32 आपसे पूछा गया है कि three y minus four, three y minus four equal to twenty three हो तो y माइनस टू का मान ज्ञात करें। तो देखिए थ्री वाई माइनस फोर बराबर क्या है? 23 है। यहां से क्या करेंगे, सबसे पहले हम y का मान निकालेंगे, तो ये 4 माइनस का है तो आगे जाकर क्या हो जाएगा? प्लस का, तो 23 और 4 कितने हो गए? 27 हो गए। और ये 3 किसमें था? गुणा में, आगे जाकर किसका हो जाएगा? भाग का हो जाएगा। तो 27 में 3 का भाग लगाएंगे तो y का मान कितना आ गया? 9 आ गया। तो आपसे पूछा था कि y minus two, y minus two करेंगे तो कितना आएगा? 7 आपका आंसर आएगा। ऑप्शन ए इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने question number 33। Question number 33 आपसे पूछा गया है कि 0.01 का वर्गमूल क्या होगा। तो सबसे पहले हम इसके पॉइंट हटा देते हैं, पॉइंट हटाएंगे तो एक के बाद कितने जीरो लगेंगे? दो जीरो लगेंगे। और अब इसका वर्गमूल निकालना है, तो एक का वर्गमूल कितना हो जाएगा? एक हो जाएगा, और 100 का कितना हो जाएगा? 10 हो जाएगा। अब आप वापस पॉइंट लगा दे, कितनी संख्या बाद पॉइंट लगाना है? एक संख्या बाद पॉइंट लगाना है, तो पॉइंट एक आपका आंसर रहेगा, 0.1 आपका आंसर रहेगा। ऑप्शन ए इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने question number 34। Question number 34 आपसे पूछा गया है कि एक आयत को अगर आधा कर दिया जाए तो एक आयत में दो वर्ग बनते हैं। मान लीजिए कोई आपका ये एक आयत था, अगर इस आयत को आधा कर दिया जाए तो दो वर्ग बनते हैं। प्रत्येक वर्ग का परिमाप कितना है? 20 सेंटीमीटर है। तो आयत का परिमाप आपसे पूछा, आयत का परिमाप आपसे पूछा, बहुत ही शानदार question है। मान लीजिए ये कोई आपका एक आयत था, इस आयत को क्या कर दिया? दो भागों में बांट, बांट दिया, तो दोनों ही भाग क्या बन रहे हैं? वर्ग बन रहे हैं। तो एक वर्ग का क्षेत्रफल परिमाप दे रखा है, एक वर्ग का परिमाप कितना दे रखा है? 20 सेंटीमीटर दे रखा है। तो परिमाप का फॉर्मूला क्या होता है? 4 गुणा भुजा होता है। तो 4 गुणा भुजा बराबर 20 है, तो एक भुजा की लंबाई कितनी हो जाएगी? 4 का भाग लगा देंगे तो भुजा की लंबाई कितनी होगी? 5। ये भी 5 है, ये भी 5 है, ये भी पांच है, ये भी पांच है। तो अब देखिए ये भी तो पांच ही होगी, दूसरा भी तो क्या है, वर्ग है। तो देखिए आयत बन गया और आयत की लंबाई कितनी आ गई, पांच और पांच कितनी, दस, और चौड़ाई कितनी है, पांच। अब आपसे पूछा गया परिमाप निकालना है, तो परिमाप का फॉर्मूला होता है दो गुणा लंबाई प्लस चौड़ाई। तो लंबाई कितनी हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी दस और चौड़ाई कितनी हो जाएगी, पांच हो जाएगी। दस और पांच पंद्रह, पंद्रह दूनी कितनी हो गई, तीस। ऑप्शन डी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर थर्टी फाइव। एक बुलेट अठारह पैंतीस पर दिल्ली से रवाना होने पर तेईस पांच चेन्नई पहुंचती है, तो बताओ दिल्ली से चेन्नई पहुंचने में कितना समय लगा। तो आपको क्या करना है भाई, तेईस बजकर पांच मिनट से आप माइनस कर दें क्या, अठारह बजकर पैंतीस मिनट। तो यहां माइनस करेंगे तो पांच से पैंतीस माइनस नहीं हो सकते, यहां से कैरी लेंगे तो कितना आएगा, पूरा साठ मिनट आएगा। साठ और पांच कितने हो गए, पैंसठ, पैंसठ से पैंतीस माइनस करोगे तो कितना आएगा, तीस आएगा। अब यहां पर कितने बचे हैं, तेईस थे पहले, अब बचे हैं बाईस, बाईस से अठारह माइनस करोगे तो कितने बचेंगे, चार। तो चार घंटे तीस मिनट आपका आंसर रहेगा। ऑप्शन बी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question, question number thirty six आपके सामने है। ये question बहुत ही आसान है। A plus B, A plus B का होल स्क्वायर है। यहां पर थोड़ा सा करेक्शन कर लेना, क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना देर का है, चार सौ देर का है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर चार देर का है। आपसे पूछा है एक्स और वाई का मान ज्ञात करें, तो जब भी ऐसा question आ जाए तो आप डायरेक्ट चले जाओ ऑप्शन के थ्रू। तो ऑप्शन के थ्रू देखते हैं तो ग्यारह और नौ कितने होते हैं, बीस, और बीस का स्क्वायर करेंगे तो चार सौ आएगा, बिल्कुल सही है। और नौ और ग्यारह का अंतर क्या रहेगा, दो रहेगा, और दो का स्क्वायर करते हैं तो चार रहेगा। ऑप्शन ए इस question का राइट आंसर रहेगा, क्योंकि ग्यारह और नौ को जोड़ते हैं, ग्यारह और नौ को जोड़ते हैं, इसका स्क्वायर करते हैं तो बीस का स्क्वायर कितना होता है, चार सौ हो जाता है। और ग्यारह माइनस नौ करते हैं, ग्यारह माइनस नौ करते हैं तो आप देखते हैं दो आता है, और दो का स्क्वायर कितना हो जाता है, चार हो जाता है। मतलब ये ऑप्शन बिल्कुल सटीक इसके ऊपर बैठ रहा है। तो इस question का राइट आंसर क्या रहेगा, option A. Next question, question number thirty seven आपके सामने है कि एक बड़े बॉक्स में कुछ छोटे छोटे बॉक्स भरे गए जिनका वजन कितना है, एक क्विंटल दस किग्रा है। छोटे बॉक्सों की संख्या बताओ यदि प्रत्येक का वजन कितना है, बाईस ग्राम है। तो पहले देख लेते हैं बड़े बॉक्स का वजन कितना है, एक क्विंटल दस केजी। तो एक क्विंटल में कितने केजी होते हैं, सौ केजी होते हैं। तो आपके केजी कितने हो गए, एक सौ दस केजी हो गए। और एक केजी के अंदर कितने ग्राम होते हैं, एक हजार ग्राम होते हैं। प्रत्येक छोटे बॉक्स का वजन कितना, बाईस ग्राम है, तो बाईस से आप भाग लगा दें तो मैंने ग्यारह से काट दिया, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह एकम ग्यारह दस, दो से फिर काट दिया पांच बार, तो आपका आंसर क्या रहेगा, पांच को हजार से गुणा करेंगे तो पांच हजार आपका आंसर रहेगा। तो इस question का राइट आंसर रहेगा पांच हजार, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने question नंबर थर्टी एट, कितने समय में दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो हजार का मिश्रधन चौबीस सौ बीस रुपए हो जाएगा। तो देखिए मिश्रधन का फॉर्मूला क्या होता है, अमाउंट का फॉर्मूला क्या होता है, P into one plus R बटे सौ की पावर क्या होती है, टी होती है, ये होता है। तो आर कितना है यहाँ पर 10% है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, अमाउंट कितना है 2420 बराबर पी कितना है 2000 है, 2000 गुणा वन प्लस वन प्लस अगर आप दर करेंगे तो आपका हो जाएगा एक सौ दस बटा सौ की पावर टी हो जाएगा और यहां जीरो से जीरो कट जाएगा। तो आप देख रहे हैं भाई क्या हो जाएगा, क्या पूछा था आपसे, 2420 आपका अमाउंट है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप देख रहे हैं इस 2000 को कहां भेज दें, इस तरफ भेज दें, तो 2000 कहां चला गया, यहां चला जाएगा, तो यहां से कैंसिल हो गया। अब यहां पर है ग्यारह बटे दस, तो आप मुझे ये बताइए कि 11 की पावर टी क्या करें कि इसका रेशियो आ जाए, इनका रेशियो कितना आ जाएगा, इनका रेशियो आ जाएगा 121 बटा सौ आ जाएगा। तो आप मुझे ये बताएं टी का मान क्या रखें कि 11 का पावर, 11 का पावर करने पर 121 आ जाए और 10 का पावर मतलब कितनी घात करें कि 100 आ जाए। तो टी का मान 2 रखने पर आप देख रहे हैं कि 11 की पावर 2 करेंगे तो कितना आएगा 121, 100 की पावर 2 करेंगे मतलब 10 की घात 2 करेंगे तो कितना आएगा 100। तो टी का बराबर मान क्या होगा, टी बराबर होगा 2 वर्ष। तो इस question का राइट आंसर रहेगा 2 वर्ष। नेक्स्ट question आपके सामने question नंबर 39 है। question नंबर 39 आपसे पूछा गया कि घनाभ का आयतन क्या होगा, लंबाई और चौड़ाई क्रम से कितना दे रखा है, two x, three x, three Y और फाइव जेड दे रखा है। तो आपको पता है कि घनाभ के आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, एल बी एच होता है। तो एल कितना है, टू एक्स है, बी कितना है, थ्री वाई है और एच कितना है, पांच जेड है। तो इनको गुणा कर दे, पांच या पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तीस एक्स वाई जेड आपका आंसर रहेगा। तीस X Y Z option C के अंदर है। इस question का राइट आंसर रहेगा question नंबर 39 का ऑप्शन सी। नेक्स्ट question आपके सामने है question number 40। Question number 40 आपसे पूछा गया कि 18,225 बटा इक्यासी का मान क्या होगा। तो 18,225 का जब आप वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो 135 आएगा और 81 का कितना आएगा, 9 आएगा। अब इनको आप काट दें, इनको आप काटेंगे 3 के पार से तो तीन तिया नौ और तीन चौके बारह और तीन पांच पंद्रह, फिर 3 से कट रहा है तीन एकम और तीन पांच, तो आपका आंसर कितना रहेगा 15, ऑप्शन बी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question, question नंबर 41 आपके सामने है। question नंबर 41 आपसे पूछा गया है कि सात बटा दो प्लस माइनस नौ बटा सात प्लस तीन बटा सात प्लस पांच बटा नौ का मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, नौ सात सात नौ का एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना आएगा, तिरसठ आएगा। अब देखिए 9 का तिरसठ में भाग लगाएंगे 7 बार और 7 को 7 से उनचास, फिर प्लस माइनस तो माइनस आ जाएगा, नौ निमे इक्यासी प्लस सात निमे और नौ तिया सत्ताईस प्लस नौ सात और सात पाँच पैंतीस। आप इनका प्लस करेंगे मतलब पैंतीस सत्ताईस उनचास प्लस करके इक्यासी माइनस करेंगे तो आपको बचेगा 30 और नीचे कितना है तिरसठ। अब आप देख रहे हैं दोनों में 3 का भाग जा रहा है तो तीन एकम तीन दस आ जाएगा और तीन दूनी छह और तीन एकम, तो दस बट्टे इक्कीस आपका आंसर रहेगा। ऑप्शन सी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने question number 42। Question number 42 आपसे पूछा गया है कि x की घात 12 भाग x की घात तीन का मान क्या होगा? तो जब भी आधार की घात ए की ए की घात m भाग ए की घात n हो, मतलब आधार सेम हो तो घात क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है, ए की घात m माइनस एन हो जाता है। तो यहां पर क्या रहेगा, x की घात 12 माइनस तीन रहेगा, तो क्या रहेगा, x की घात कितना आ जाएगा, 9 आपका आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन सी के अंदर है। ऑप्शन सी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question, question नंबर 43 आपके सामने है, किसी संख्या का 27% 540 हो तो 13% का मान ज्ञात करें। तो 27% का मान कितना है, 540 है। 27% का मान कितना है, 540 है। अगर आप 1% का मान निकालते हैं तो बट्टे 27 करेंगे और 13% का मान निकालने के लिए 13 से गुणा कर देंगे। अब देखिए 27 के पाड़े से काट दिया, 27 दूनी चौवन बीस आ गया, 13 दूनी 26 मतलब 260 इस question का आंसर रहेगा। ऑप्शन कौन सा राइट रहेगा, ऑप्शन डी इस question का राइट आंसर रहेगा। question नंबर 43 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर 44, एक बल्लेबाज ने 12वीं पारी में 63 रन बनाए जिससे उसके औसत रनों में 2 रन की वृद्धि हो जाती है। 12वीं पारी के बाद उसके रनों का औसत क्या होगा? तो देखिए 12वीं पारी में कितने रन बनाए, 63 रन बनाए, जिससे औसत रन कितना बढ़ गया, 2 बढ़ गया। मतलब 11 पारियों को इसने कितने रन दिए हैं, 2-2 रन दिए हैं, तो टोटल 63 रन बनाए थे और 11 पारियों को प्रत्येक पारी को 2 रन दे दिए, तो 63 माइनस कितना हो जाएगा, 11 दूनी 22, आपका आंसर क्या आ जाएगा, 41 इस question का राइट आंसर आ जाएगा option A. Question number 44 का राइट आंसर रहेगा option A. Next question, question number 45 आपके सामने है कि 27 की घात, 27 की पावर आपको दे रखा है 2/3, 64 की पावर आपको दे रखा है 2/3 का मान आपसे पूछा है। तो देखिए 27 को ऐसी, 27 को क्या लिख सकता हूं कि जि-, जिसकी घात क्या हो 3, तो मैं लिख सकता हूं कि 3 की घात 3, 3 की घात 3 कितना होता है, 27 होता है, कि 27 को मैं क्या लिख सकता हूं, 3 की पावर 3 लिख सकता हूं, गुणा क्या रहेगा 2/3 गुणा 64 को मैं क्या लिख सकता हूं, 4 की पावर 3 लिख सकता हूं और इसकी पावर क्या है 2/3 है। तो अब देखिए पावर की पावर, जब भी पावर ए की पावर एम की पावर एन हो तो एम और एन क्या हो जाते हैं गुणा, तो ये गुणा हो जाएंगे, तो 3 से 3 कैंसिल हो जाएगा, यहां पर 3 से 3 कैंसिल हो जाएगा, तो 3 की पावर 2 क्या हो जाएगा 9 हो जाएगा, और 4 की पावर 2 कितना हो जाएगा 16, और 16 नहीं में कितने होते हैं 144। इस question का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी 144। तो सेक्शन सी के अंदर 15 question मैथ्स के डिस्कशन किया। अब सेक्शन डी, और सेक्शन डी का पहला question आपके सामने है question नंबर 46। दोस्तों सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें भाई, जिससे army ki tyari करने वाले हर भाई तक इस सेशन पहुंच जाए। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर 46।
निम्न श्रेणी में लुप्त संख्या ज्ञात करना है कि 27 से 31 बना, 27 से क्या बना है, 31 बना है, 31 से 155 बना है, 155 से 161 बना है और 161 से 1127 बना है। तो आप देख रहे हैं यहां पर कितने प्लस किए हैं, यहां पर प्लस किया 4 और यहां पर क्या किया है, 5 से गुणा किया है, यहां पर क्या किया है, 6 प्लस किया है, क्या किया है, 6 प्लस किया है और यहां पर क्या है, 7 से गुणा किया है। तो अब 8 आपको क्या करना है, जोड़ने हैं। 1127 में 8 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 1135। ऑप्शन बी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर 47, राहुल दक्षिण की ओर चलता है, राहुल दक्षिण की ओर चलता है, फिर बाएं, फिर दाएं मुड़ता है, फिर दाएं, फिर दाएं, दाएं का मतलब क्लॉकवाइज इस तरफ घूमेगा, फिर दाएं, फिर बाएं, बाएं का मतलब एंटी क्लॉकवाइज, और फिर दाएं घूमता है मतलब इस दिशा में घूमता है। तो अब वह किस दिशा में जा रहा है, तो ये कौन सी दिशा है, पश्चिम दिशा। ऑप्शन डी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर 48, यदि ए बराबर 1, ए एन डी बराबर 19 है तो Army के बराबर क्या होगा। तो आप देख रहे हैं ए कितने नंबर पर आता है, 1 नंबर पर आता है, ए एन डी तो ए आता है 1 नंबर पर, एन आता है 14 नंबर पर और डी आता है 4 नंबर पर। तो इनका योग देख रहे हैं 14 4 18 और 1 19 हो रहा है। तो आपको क्या करना है, Army का योग करना है, ए आर एम वाई। ये जो अल्फाबेट है कितने नंबर पर आता है, ए 1 नंबर पर आता है, आर 18 नंबर पर आता है, एम 13 नंबर पर आता है और वाई 25 नंबर पर आता है। इनका आप योग करेंगे तो योग करने पर कितना आएगा, 57। ऑप्शन सी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने है question number 49। Question number 49 आपसे पूछा है कि विजय राहुल से बड़ा है, कि जो विजय है ना वो किससे बड़ा है, राहुल से बड़ा है, किंतु महेश से छोटा है। तो यहां पर कौन रहेगा, महेश रहेगा। राहुल हरि से बड़ा है, हरि से बड़ा है किंतु महेश से छोटा है, मतलब महेश यहां रहेगा। आपसे पूछा है कि उम्र में सबसे बड़ा कौन है, तो ऊपर ही ऊपर कौन है, ऊपर ही ऊपर कौन है, महेश है। तो इस question का राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन सी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने है question नंबर 50। आज के सेशन का इस model Paper का लास्ट question आपके सामने है कि दर्पण में घड़ी का प्रतिबिंब चार बजकर पंद्रह मिनट दिखाई दे रहे हैं, तो सही समय क्या है। तो जब भी दर्पण से, जब भी दर्पण से सही समय या सही समय से दर्पण प्रतिबिंब पूछे तो आपको क्या करना है, 2360 से माइनस करना है। जो आपको समय दे रखा है उसको समय को 2360 से माइनस कर दें तो चार बजकर पंद्रह मिनट आपको दे रखा था, 2360 से माइनस करने पर यहां पर बचेगा 45 और यहां पर बचेगा आपका कितना, 1945, और 1945 को क्या लिख सकते हैं, सात बजकर पैंतालीस मिनट लिखेंगे। तो ऑप्शन ए इस question का राइट आंसर रहेगा। तो दोस्तों आज के इस model Paper में 50 में से आपका क्या स्कोर रहा, जल्दी से कमेंट करके बता दें। अगर आप army bharti से संबंधित नोटिफिकेशन और नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर सर्च करें Jagu bhaiji defence academy, आपको ग्रुप मिल जाएगा। अगर आप व्हाट्सएप में, व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर है seven three double zero one double three one double zero.
इस नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। तो आज का सेशन आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताओगे कि आज का ये model Paper आपको ओरिजिनल Paper जैसा लगा या ना लगा, कमेंट करके जरूर बताओगे। आपका कमेंट मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। उम्मीद करता हूं कि आज का सेशन आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। सेशन को भाई ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे army ki tyari करने वाले हर भाई तक ये सेशन पहुंच जाए। उम्मीद करता हूं आज का सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा। मिलते हैं एक नेक्स्ट सेशन में एक जोश और जुनून के साथ, एक ओरिजिनल Paper या एक model Paper के साथ। जय हिंद, जय भारत।